हे दोस्तों, welcome back to study IAS। और आज की वीडियो में मैं controversy के बारे में डिस्कस करूंगा। अभी दोस्तों यहाँ पे जो Delhi's College of Art है उसके एडमिशन को लेके थोड़ी controversy हमें देखने को मिलती है। ये क्या controversy है, एडमिशन से रिलेटेड क्या है, DU क्या कहता है, Delhi University का क्या कहना है, किस तरीके से यहाँ पे Delhi's College of Art में एडमिशन हो रहे हैं, यहाँ पे जो Ambedkar University है उसका क्या कहना है, कैसे ये चीज़ें रिलेटेड हैं, तो ये सब कुछ मैं आपके साथ आज की इस वीडियो में डिस्कस करने वाला हूँ बिल्कुल इन डिटेल। दोस्तों वीडियो को पूरा देखिएगा, ओके, और अगर कहीं पर भी आपको कोई भी डाउट होता है तो उसे ज़रूर पूछेगा कमेंट सेक्शन के अंदर। मैं अपनी तरफ से पूरी कोशिश करूंगा कि आपके सभी डाउट्स को क्लियर कर सकूं और आप लोगों को कोई भी दिक्कत ना महसूस हो, इसकी कोशिश मैं पूरी करूंगा। चलिए अब बढ़ते हैं और डिस्कस करते हैं controversy जो कि हमें Delhi's College of Art की तरफ से देखने को मिलती है। पर दोस्तों उससे पहले बता दूं कि Unacademy आप लोग के लिए यहाँ पे लेके आया काफ़ी कुछ। और एक और बात, एयर टू है दोस्तों जागृति अवस्थी जी की, और इन्होंने भी अपनी प्रिपरेशन Unacademy के साथ करी थी। अगर आप लोग दो साल या फिर उससे ज़्यादा का कोई भी Subscription लेते हैं तो आप लोग को मिलेगा CSE Assure। इसका मतलब जब तक आपका एग्जाम क्लियर नहीं हो जाता Unacademy आपके साथ है। बेनिफिट लेने के लिए हमारा जो कोड है STUDY IAS उसे जरूर यूज़ कीजिएगा। डाउट सॉल्विंग सेशन है आप लोग के लिए, जीरो परसेंट की ई एम आई भी अवेलेबल है। और दोस्तों Unacademy का Ultra Combat है जो कि होगा बाईस मई को सुबह ग्यारह बजे ऑफलाइन और ऑनलाइन दोनों ही मोड में। यहाँ पे भी Enrol करने के लिए आप लोग हमारा जो कोड है उसे यूज़ कर सकते हैं। अब देखिए दोस्तों, बताऊं मैं आपको COA मतलब कि College of Art ने यहाँ पे फॉर्मली बिगन कर दिया है अपना admission process under Ambedkar University. ये बात बहुत ध्यान देने वाली बात है कि College of Art ने यहाँ पे Ambedkar University के अंडर रहते हुए अपनी admission process को स्टार्ट करा है। इसी बात को दिखाते हुए काफ़ी सारा यहाँ पे criticism हुआ है teachers के द्वारा, elected members के द्वारा, जो भी Executive Council हैं, Academic Council के मेंबर जो हैं, इन सभी के द्वारा इसका criticism हमें देखने को मिला है। अब देखिए दोस्तों, आखिर बताता हूँ कि किस तरीके से College of Art जो है वो एसोसिएटेड है Ambedkar University से। ये जो दोस्तों दिक्कत है ये हमें देखने को मिली है जब यहाँ पे कॉलेज ने de-affiliation लिया Delhi University से, और ये स्टार्ट हो गया था मार्च दो हज़ार इक्कीस में। जो College of Art है दोस्तों वो पूरे तरीके से फंड कर, करता है Delhi government के द्वारा और एफिलेटेड था ये DU का। कब से दोस्तों? जब से ये बना है nineteen forty two से। Last March में दोस्तों Delhi government ने ये अनाउंस करा और उसके cabinet cabinet ने बोला कि वो अप्रूव करते हैं merger of college with Ambedkar University, जो कि आप कह सकते हैं दिल्ली की स्टेट यूनिवर्सिटी है वो। ओके, मैं बताऊं आपको cabinet ने ये बोला है दोस्तों अपने स्टेटमेंट में कि दिल्ली cabinet जो है वो अप्रूवल देती है पूरी तरीके से merger of Delhi University का जो College of Art था कि वो अपनी फंक्शनिंग जो है वो अब कर सके under Directorate of Training and Technical Education and Delhi Institute of Heritage Research and Management, जो कि एफिलेटेड आपकी जी जी एस आई पी के साथ, और आप कह सकते हैं वो फंक्शन करेगा अपना under the Directorate of Higher Education. ये सभी मिलके दोस्त मैं बता दूं आप लोग को पार्ट बनेंगे आप कह सकते हैं doctor Bhimrao Ambedkar B R Ambedkar University के। जो एडमिशन दोस्तों COA का, ये आप कह सकते हैं दो हज़ार इक्कीस बाईस के सेशन में हमें नहीं देखने मिला क्योंकि तब यहाँ पे जो दिक्कत थी ये चल रही थी।
तो आखिर किस तरीके से क्या Delhi University इस मर्जर के लिए एग्रीमेंट देती है अपना, या फिर वो एग्री है या नहीं है। ऑफिस अगर बात करें तो ऑफिस ऑफ जो लेफ्टिनेंट गवर्नर हैं उन्होंने आप कह सकते हैं इन प्रिंसिपल अप्रूवल दिया मर्जर का और बोला है कि जो डी एफिलिएशन है फ्रॉम आप कह सकते हैं DU से उसके बारे में बताया। पर दोस्तों वहीं अगर हम बात करें हम Executive Council के बारे में, DU के हाईएस्ट स्टैट्यूटरी बॉडी के बारे में, तो उन्होंने जो प्रपोजल था इसे रिजेक्ट कर दिया और इसके de-affiliation के रिजेक्ट प्रपोजल को रिजेक्ट कर दिया। ओके, अप्रैल में दोस्तों मैं बताऊं आपको जो DU के वाइस चेयरमैन हैं योगेश सिंह जी, उन्होंने भी ये कहा एक रिटर्न में आप कह सकते हैं कि जो college of art है वो यहाँ पे अपना जो एडमिशन है वो कंडक्ट करवाए as a part of DU, क्योंकि उसने ये काम पहले नहीं कर रखा है। इसका मतलब दोस्तों एक तरफ तो यहाँ पे हमें देखने को मिलती है बात कि कोई कह रहा है कि जो अंबेडकर से है, मतलब कि जो आप कह सकते हैं college of art है, ये खुद अपने admission process जो है वो Ambedkar University के अंडर में रहते हुए करता है। लेकिन वहीं दूसरी तरफ जो DU के वाई वीसी हैं इन्होंने यहाँ पे अपनी तरफ से रिटर्न में ये बोला है कि जो COA है ये अपना admission process काम करे as a part of DU के साथ। तो दो बातें एक साथ हो रही हैं यहाँ पे। अभी मैं बताऊँ आपको तो किस तरीके की जो अनाउंसमेंट है ये हमें देखने को मिली है COA की अंडर Ambedkar University के बाद। लास्ट वीक दोस्तों Ambedkar University ने एक इशू करा नोटिफिकेशन, जो कि कह सकते हैं Delhi government के साथ ये बोलते हुए कहता है कि जो एडमिशन दो हैं जो है दोस्तों वो चालू हो गए 2022 और 23 सेशन के एकेडमिक ईयर के लिए। उन्होंने अपने आप कह सकते हैं लेटर में लिखा कि with reference to letter dated 28/1/2022 government of NCT of Delhi department of training and technical education secretariat branch ये बोलता है कि जो प्रोसेस है आप कह सकते हैं एडमिशन का बैचलर ऑफ फाइन आर्ट और मास्टर ऑफ फाइन आर्ट का कोर्सेज अंडर आप कह सकते हैं एकेडमिक सेशन 2022-23 as a part of doctor B R Ambedkar university Delhi के। तो ये उन्होंने अपनी नोटिफिकेशन में पूरे तरीके से लिखते हुए बताया है। तो दोस्तों अगर बात करें हम लोग criticism के बारे में तो इससे क्या criticism आ रहे हैं। इसी वीक दोस्तों जो 11 टीचर हैं जिसके अंदर आपके इलेक्टेड ईसी हो गए, एसी मेंबर आते हैं, उन्होंने वाइस चांसलर को अपील करते हुए और इंटरवेंशन को बताया है DU के, और ये कहा है कि जो ये मूव है दोस्तों ये वॉयलेंस रहेगा ईसी के डिसीजन से। ऐसे अनफॉर्चुनेट एक्शन जो हैं कॉन्ट्रावेंशन लेके आ सकते हैं एक्ट्स में और स्टैट्यूज ऑफ Delhi University में। साथ ही दोस्तों ये वॉयलेट करेंगे डिसीजन ऑफ Executive Council जो कि ड्यूली रिजेक्ट करता है de-affiliation of college of art from Delhi University. उन्होंने अपने नोट में ये भी बोलते हुए कहा कि जो लेफ्टिनेंट गवर्नर हैं वो क्लियरली यहाँ पे रूल करेंगे एक ऐसा स्टेप जो कि मर्जर को बताता है, जो कह सकते हैं de-affiliation रहता है college of art का Delhi University से। तो ये सारी बातें जो हैं दोस्तों उन्होंने अपने criticism में लिखते हुए भेजी है। ओके दोस्तों, तो ये थी पूरी वीडियो। आई होप कि अब तो आपको जो चीज़ें हैं वो समझ में आ गई होंगी कि आखिर क्या जो आप कह सकते हैं controversy है ये हमें देखने को मिल रही है अभी recently Delhi college of art को लेकर। अगर इससे आगे कोई भी अपडेट आता है तो मैं जरूर बताऊंगा कि क्या डिसीजन लिया गया है और कैसे जो admission process है वो आगे हो रही है। आप लोग को और बेनिफिट लेने के लिए बस हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए have a nice day and take care.